अस्सलाम अलेकुम एव्रिवन वेल्कम डू मार्वी अकैडमी चैनल आज हम लोग डिसकस करेंगे अपने एविन एंड और्ड नंबर्स के बारे में जो हमने ऑक्सफोर्ट की मैक्स की बुक से लिया है क्लास 3 की यूनिट 1 है यह हमारे पास जिसको हम लोग स्टार्ट कर रहा है सबसे पहले हम लोग एविन और्ड नंबर्स पर पढ़ेंगे इस यूनिट 1 में तो हम लोग स्टार्ट करते हैं कि हमारे पास एविन और और नंबर्स होते क्या है चलिए फिर वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं फर्स्ट री डिसकस अबाउट इविन नमबर इविन नमबर को डिसकस करने से पहले सबसे पहले हमें यह पता होना था यह कि यूनिट 10, 100 यह सब कुछ क्या हो जो हम लोग देखें अगर हमारे पास 23 है इक नमबर जिसमें से अगर हम लोग देखें जो 3 है वो हमारे पास क्या होता है यूनिट होता है जबकर जो 2 होता है वो हमारे पास 10 जाता है इसी तरह समझाते हैं जैसे पीछे चलते जाएंगे तो हमारे पास 100 आजाएगा फिर 1000 आजाएगा इस तरह से तो अब हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Even Numbers Even Numbers हमाई पास वो होते हैं जो हमाई पास Always Ends होते हैं वो हमाई पास with 0, 2, 4, 6 and 8 And is Always divisible by 2 अब जैसे हम लोग अगर एक्जेम्पल लें तो हमाई पास क्या है? 24 है 24 है, 14 है 34 है, अब इस 34 में जब कि हम लोग देखें तो हमाई पास क्या है? 3 जो है, वो हमाई पास 2 से डिवाइट नहीं होता है लेकिन 4 हमाई पास 2 से डिवाइट होता है तो हमने हमेश्यों क्या देखना है? Unit Digit को देखना है तो अब हम लोग चलते हैं odd numbers की तरफ, odd numbers हमाई पास क्या होता है odd numbers हमाई पास जो हमाई पास always क्या होता है, ends with 1, 3, 5, 7 and 9 ये, जैसे हमाई पास even numbers जो होते थे, वो हमाई पास क्या होते थे divide हो सकते थे by 2 से लेकिन हमाई पास क्या है? odd numbers वो divide नहीं हो सकते by 2 से जैसे कि हमने देखा था कि हमाई पस क्या है 34 है वो हमाई पस डिवाइट हो सकता था 2 से लेकिन अगर हम लोग इसी तरह से देखें 23 को देखें तो वो हमाई पस डिवाइट नहीं हो सकता हमाई पस 2 से । इसी वज़ा से क्यों क्यों नहीं हो सकता क्योंकि इसका हमाई पास लासट का डिचिट है। यह टजजिट है वह हमाई पास क्या है 3 है और वह हमाई पास क्या है Na 2 से और फोत तो क्यों हमाया पास क्या प्र disp moneyhet सकता है जैसे कि 2 3 is a 6, 2 1 is a 2, हमाई पर divide हो रहा है, ऐसे हमाई पर 84 है, 90 है, अब 90 क्या है हमाई पर 90 में अगर हम लोग देखें तो 9 हमाई पर 2 से divide नहीं हो सकते हैं, लेकिन 0 हमाई पर even number है, इस वज़े से हम इसे क्या ले रहे हैं, even numbers में count कर रहे हैं, क्योंकि 0 हमाई पर even number होता है और ये हमाई पर के unit digit में आ रहे हैं, that's why this is even number, okay, तो 10, 76, 42 and 44, all are even numbers, next हमाई पर क्या है, 31, 45, 73, 85, 49, 15 and 59, these all are odd numbers, right, अब लोग देखें तो क्या है हमाई पर सब की unit digit में हमाई पर क्या रहे है, 31 का unit digit क्या है, 1, 45 का unit digit क्या है, 5, 4 हमाई पस क्या हो जाएगा, 10, इसी के तरह अगर हमाई पस 4 से पहले कुछ लिखा वागो, तो वो हमाई पस क्या हो जाएगा, 100, इसी तरह गर हम लोग देखें, तो सब के आखिन में, 1, 3, 5, 7, 9, इन ही में से कोई न कोई डिजिट हमाई पास आ रहा होगा unit digit में, तो वो सब हमाई पस क्या हो जाएगे, odd numbers, okay students, okay, अब आप लोगों की कुछ practice के लिए मैंने कुछ exercise यहाँ पे लिखें, आप लोगों को देखिएगा, उनकी practice कीजिएगा, इन सब को आप लोग अपने पास note कीजिएगा, इन सब में से आप अपने पास circle कर लीजिएगा, जो even number हो, जो odd number हो, उनको आप लोग square का shape दे लीजिएगा, triangle shape दे लीजिएगा, जो भी देना हो, बस फर्क नसरा आना चाहिए, आप लोगों को कौन से even number है, कौन सा odd number है, okay, और कुछ आप लोगों को ना समझे माई तो comment में जरूर करके मुझसे कर दिजिएगा, ताके आप लोगों को वीडियो time पर मिलती चाहें, मेरी, thank you